हेलो व्यूअर्स, क्या आप D T H dish antenna use करते हैं? यानी कि आप Dish T V, Sun Direct, Tata Sky या फिर Airtel डिजिटल टीवी या फिर डीडी फ्री डिश को यूज करते हैं। फ्रेंड्स, हाल ही में मैं एक कस्टमर के घर गया और जाके देखा कि उसके D T H में सिग्नल नहीं है। तो वो तो सन डायरेक्ट यूज कर रहे थे, लेकिन जिस रीजन से उनके सिग्नल चला गया था, नो सिग्नल हो, हो गया था, वो सिर्फ सन डायरेक्ट में नहीं, किसी भी D T H dish antenna में ये प्रॉब्लम आ सकता है।
फ्रेंड्स, मैं आपको एक बार एक झलक दिखा देता हूं कि dish Antenna में जब मैंने देखा और फाइंड किया नो सिग्नल के रीज़न को, तो मैंने देखा कि dish antenna dish antenna में एक Dent पड़ गया है। देखिए यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये यही वो dish Antenna है और यहाँ पे देखिए एक Dent पड़ गया है। देखिए यहाँ पे dish Antenna का जो शेप रहता है वो शेप बिगड़ गया है और यहाँ पे थोड़ा सा ऊंचा हो गया है। देखिए यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा ऊंचा हो गया है, इसीलिए जो सिग्नल है ये सिग्नल इस dish Antenna पकड़ नहीं पा रहा है और नो सिग्नल है।
और इस फॉल्ट के कारण आपके D T H dish antenna में नो सिग्नल आ सकता है या फिर Weak Signal भी आ सकता है। किसी भी कंपनी के डिश में ये प्रॉब्लम आ सकता है। और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाना पड़ेगा और मैंने किस तरह से इस dish Antenna को ठीक किया, आपके साथ मैं इस video में डिस्कस करने वाला हूं। तो video बहुत ही यूजफुल और काम का video होने वाला है आपके लिए। नमस्कार, मेरा नाम है शेखर और आप देख रहे हैं Technical Sekhar. तो चलिए शुरू करते हैं इस video को।
फ्रेंड्स, video शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं, अगर आप D T H या फिर टीवी रिलेटेड किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग कुछ बात करना चाहते हैं हमसे, तो इस video के डिस्क्रिप्शन पे हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करके आप हमसे व्हाट्सएप के ज़रिए बात कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सन डायरेक्ट का ये D T H है और प्रॉब्लम क्या हो रहा है आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे एरर आ गया है, No signal. तो हम अभी इंस्टॉलेशन मेनू में मैनुअल सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पे फोर टाइम जीरो एंटर करके देखिए आप यहाँ पे हम सिग्नल स्ट्रेंथ और क्वालिटी चेक कर रहे हैं। देखिए किसी भी फ्रीक्वेंसी में फिलहाल यहाँ पे सिग्नल नहीं है, सिग्नल ज़ीरो है। ये देखिए ये सेट टॉप बॉक्स है सन डायरेक्ट का। यहाँ पे देखिए ये एंटेना से आया हुआ जो कनेक्शन है ये ठीक ठाक ही लगा हुआ है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, मैंने चेक किया। फिर भी यहाँ पे जो नो सिग्नल है देखिए नो सिग्नल दिखा रहा है। तो चलिए हम D T H dish antenna पे चलते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये सन डायरेक्ट का टू फीट dish antenna है के you band का, और ये अच्छी तरह से लगा हुआ है देखिए छत पे ड्रिल करके। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई प्रॉब्लम फ़िलहाल तो नज़र नहीं आ रहा है। देखिए बहुत ही ध्यान से देखने पर यहाँ पे देखिए थोड़ा सा ऊंचा ऊंचा लग रहा है। देखिए यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे खाली आंखों से ठीक तरह से आ, समझ नहीं आ रहा है, लेकिन पीछे से अगर देखें तो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे ऊंचा, देखिए यहाँ पे ऊंचा है, और पीछे अगर हम देख देखते हैं तो देखिए पीछे यहाँ पे Dent है। देखिए जहाँ पे ये dish antenna पूरा नाट से लगा हुआ है यहाँ पे पूरा Dent हो गया है। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि कितना बड़ा एक Dent हो गया है। ये देखिए पूरा ये यहाँ पे Dent हो गया है और ये अंदर घुस गया है, ठीक है। तो ये कैसे हुआ, मैंने कस्टमर से पूछा तो कस्टमर ने बताया कि ऊपर में एक पेड़ था, पहले नहीं बताया था। हमें ये Dent देखने के बाद जब मैंने कस्टमर से पूछा कि ये Dent आ गया है तो क्या यहाँ पे कुछ गिरा था, तो कस्टमर ने मुझे बताया कि एक ऊपर में पेड़ था, वो पेड़ काट रहा था तो वो पेड़ इस dish antenna पे गिरा और उसके बाद से सिग्नल नहीं आ रहा है, ये प्रॉब्लम।
तो इस Dth पे अगर हम सिग्नल लाना चाहते हैं तो इस Dent को पहले हटाना होगा। इसके लिए देखिए यहाँ पे प्रेशर दे के हम हैमर का यूज़ कर सकते हैं। छोटा एक अगर हैमर होगा तो हैमर से हम इस Dent को हटा सकते हैं, या फिर हम हाथ से प्रेशर देके इस Dent को भी हटा सकते हैं। जित जैसे भी हो ये जो Dent है इसको हटा के जो पहला Dth का शेप होता है, आपने देखा कि नए Dth का आ, कैसे शेप होता है, उस शेप को यहाँ पे लाना है, इस Dent को हटाना है यहाँ से।
सो, Dent को हटाने के बाद मैंने सिग्नल को चेक किया, लेकिन सिग्नल फिर भी ज़ीरो था, क्वालिटी और स्ट्रेंथ यानी कि सिग्नल नहीं आ रहा था। तो फिर आ, मैंने सोचा कि अगर ये Dent चला गया तो डिश का अलाइनमेंट बिगड़ सकता है, या फिर जो dish Antenna का जो वायर है, केबल आर जे सिक्स लगा हुआ है, उसमें भी फॉल्ट आ सकता है, क्योंकि पेड़ अगर केबल पे गिरता है तो और केबल भी खराब हो सकता है। तो हम एक बार केबल वायर जो है उसको भी चेक करेंगे। देखिए आप देख रहे हैं बहुत ही लॉन्ग डिस्टेंस है ये केबल वायर का, ये देखिए। और यहाँ पे देखिए जिस तरह से केबल वायर यहाँ पे सेटिंग्स है, देखिए यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे फॉल्ट आए केबल में, जो प्रेशर था पेड़ का वहाँ वहाँ से यहाँ पे फॉल्ट भी हो सकता है। तो हम पहले क्या करेंगे, एल एन बी से ये केबल को अभी खोलेंगे, उसके बाद इस केबल वायर को हम चेक करेंगे। तो चेक कैसे करेंगे, देखिए दो जो वायर है केबल में, देखिए मिडिल का जो वायर है इस वायर के साथ हम बॉडी को कनेक्ट करेंगे, एक साथ कर देंगे दोनों वायर को। मिडिल का जो वायर है वो हम बॉडी के साथ कनेक्ट करके एक साथ कर देंगे ताकि ये शॉर्ट हो जाए। फिर हम चलेंगे दूसरे ओर, इस केबल के दूसरे ओर, देखिए दूस, दूसरे ओर जहाँ पे डिश जो सेट टॉप बॉक्स में जो वायर रहता है, देखिए यहाँ पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मीटर प्लॉट से हम कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। वहाँ पे हमने ज्वाइन कर किया दूसरे एंड पे, तो इस एंड पे हमें कंटिन्यूटी अगर मिलता है तो वायर ठीक है, अगर नहीं मिलता है तो वायर ख़राब है, ओपन है। तो हम अभी देखिए मीटर से इस वायर के कंटिन्यू कंटिन्यूटी को चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे डायोड या फिर ओम्स रेंज पे मीटर को रखना होगा। ये देखिए यहाँ पे जीरो दिखा रहा है कंटिन्यूटी। सो इस वायर के कंटिन्यूटी को चेक करने के लिए देखिए मीटर का जो दो प्रॉड है, दो प्रॉड मैं इस जो ये जो वायर है, वायर में भी दो प्रॉड है, उस दो प्रॉड में मैं अभी कनेक्ट करूंगा। तो मिडिल का जो वायर है मिडिल का, सो उस मिडिल के वायर के साथ एक प्रॉड को कनेक्ट करेंगे और जो बॉडी है बॉडी के साथ मीटर के और एक प्रॉड को कनेक्ट करेंगे। और दूसरे साइड पे अगर शॉर्ट हो शॉर्ट मैंने करके रखा है तो इस साइड पे मीटर का जो ओम्स है ये जीरो शो करेगा। ये देखिए ये जीरो हो गया है। तो इसका मतलब है ये जो वायर है ये वायर भी ठीक है, इस वायर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, ये वायर का कंटिन्यूटी ठीक दिखा रहा है, यानी कि ये जो आ, केबल वायर है ये भी ठीक है। तो हम इसको सेट टॉप बॉक्स में लगा देते हैं। और अभी हम जो dish Antenna है, dish Antenna के जो अलाइनमेंट है वो हम चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने सेट टॉप बॉक्स में इस वायर को आ, सेट कर दिया।
ये देखिए ऐसे हम सेट कर देंगे, क्योंकि ये वायर मैंने चेक कर लिया है, वायर अभी फ़िलहाल ठीक है, वायर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आ, लेकिन नो सिग्नल अभी भी है टीवी में, देखिए नो सिग्नल। सो हम फिर से चलते हैं एंटेना में। ये देखिए एंटेना में है और मैं अभी व्हाट्सएप के कॉलिंग के ज़रिए मैं स्क्रीन भी मॉनिटर करूंगा और मैं देखो देखूंगा। देखिए व्हाट्सएप कॉलिंग के ज़रिए टीवी में हम आप देखिए यहाँ पे पिक्चर उल्टा दिखा रहा है क्योंकि जो दूसरे एंड का जो मोबाइल है वो उल्टा तरीके से पकड़ रखा है, उसके लिए I am sorry. सो यहाँ पे देखिए हम dish Antenna को यहाँ पे अलाइन कर रहे हैं ताकि सिग्नल आए। तो ये देखिए थोड़ा सा हम वो ईस्ट की तरफ डिश को घुमाया और सिग्नल आ चुका था। तो इसका मतलब है इसको ठीक तरह से अलाइन करना पड़ेगा। देखिए अलाइन हम थोड़ा सा dish Antenna को ईस्ट की तरफ घुमाते हैं तो ये सिग्नल आ जाता है और फिर छोड़ देते हैं तो ये सिग्नल चला जाता है। सो, यहाँ पे dish Antenna पे जो जो स्क्रू है उस स्क्रू को हम थोड़ा सा लूज करेंगे और डिश को देखिए यहाँ पे लूज करने के बाद देखिए डिश को हम थोड़ा सा अलाइनमेंट करते हैं तो ये सिग्नल आ जाता है। सो, देखिए स्क्रू से इसको हमने अलाइन किया और इसके बाद आ, थोड़ा सा ईस्ट की तरफ आ, ये जो एंटेना है देखिए एंटेना को थोड़ा सा हमने अलाइन किया, थोड़ा सा नीचे ऊपर करके सिग्नल को जितना स्ट्रॉन्ग हम ला सके लाया और उसके बाद ईस्ट वेस्ट करके जितना स्ट्रॉन्ग सिग्नल को हम कर सकते हैं किया। उसके बाद स्क्रू को मैंने फिर से एकदम टाइट कर दिया और आप व्हाट्सएप के ज़रिए देख रहे हैं कि स्क्रीन पे एकदम सिग्नल ओके है। आप देख रहे देख सकते हैं ये व्हाट्सएप कॉलिंग के ज़रिए मैं फ़िलहाल देख रहा हूँ कि सिग्नल ओके है। सो dish Antenna को एजीमाथ और एलिवेशन दोनों डायरेक्शन में ही सही तरह से अलाइन करना होता है। जहाँ पे सिग्नल एकदम स्ट्रांग हो वहाँ पे हम dish Antenna को रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे फ़िलहाल सिग्नल जो है वो स्ट्रांग आ चुका है। अब हम यहाँ पे फिक्स कर देंगे और जो स्क्रू है उस स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर देंगे और उसके बाद चलेंगे टीवी में। सो देखिए dish Antenna का अलाइनमेंट फ़िलहाल एकदम रेडी हो चुका है और सिग्नल भी आ चुका है। और यहाँ पे देखिए हम अभी टीवी में है और टीवी में सिग्नल आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा सिग्नल है। और अभी हम पिक्चर को देख लेते हैं। ये देखिए पिक्चर भी आ चुका है। सो एक बार हम फ्रीक्वेंसी को देख लेते हैं कि फ्रीक्वेंसी पे सिग्नल आया आया है कि नहीं। तो देखिए फ्रीक्वेंसी पे फ़िलहाल सिग्नल दिखा रहा है।
और अब हम पिक्चर को देख लेते हैं। देखिए आप स्क्रीन पे सन टीवी चल रहा है तो पिक्चर भी आ चुका है।
वीडियो के बारे में कोई भी सवाल हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप मिलेगा, उस ग्रुप पे ज्वाइन करके आप हमें डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकते हैं या फिर हमसे बात भी कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी और नए वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आप सब अच्छे रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।